नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे वाटर शेड के बारे में, इसका मैनेजमेंट कैसे करते हैं, तो इसको हम लोग अच्छे से समझने का कोशिश करेंगे। तो मैं गौरव मिश्रा आप सभी का ई बुक चैनल पे स्वागत करता हूं। तो चलिए हम लोग देखते हैं वाटर शेड होता क्या है। तो watershed is that land area which drains और contributes run off to a common outlet. अब आप देख लो यहाँ पे, मान लो एक पीस ऑफ लैंड है, यहाँ अलग अलग ट्रिब्यूटरीज है। देखो वाटर का, आप देखो यहाँ से पानी लेक में आया, लेक से अलग अलग रन ऑफ करके एक वाटर सेट होता क्या कि अलग अलग जगह से पानी रन ऑफ कर रहा है और एक कॉमन आउटलेट होगा जो जाके फिर मिलेगा पॉन्ड या रिवर में या लार्ज एरिया में जहाँ पे आप वाटर स्टोर कर सकते हैं। तो वाटर सेट वही होता है। ये कब हुआ था? नाइनटीन ट्वेंटी में इंट्रोड्यूस्ड हुआ था। अब आप देखो इसको अच्छे से समझ सको इसके लिए यहाँ पे एक डायग्राम है वाटर सेट का। अब इसमें आप देखो क्या होता है, एक वाटर सेट बाउंड्री है, एक पीस ऑफ लैंड है मान लो। अब यहाँ पे देखो अलग अलग ड्रेनेज चैनल है, ये लोग का क्या है, कॉमन आउटलेट है। कॉमन आउटलेट जहाँ सबका एक साथ देखो अलग अलग जाएगा लेकिन सब एक पॉइंट पे मिल जाएगा, कॉमन आउटलेट होगा। अब इसका हम लोग डेफिनेशन देखते हैं। A watershed is an area of land and water bounded by a drainage divide within which the surface runoff collects and flows out of the watershed through a single outlet into a large river or lake. Watershed technology is used in rainfed areas. अब रेनफेड एरियाज में यूज होता है। रेनफेड एरिया क्या होगा, इलेवन फिफ्टी एम एम से जहाँ ज़्यादा रेनफॉल होता है उधर वो यूज होता है। अब ये देखिए अलग अलग वाटर फ्लो करता है और सारा एक सिंगल आउटलेट से लार्ज रिवर और लेक में जाके ये स्टोर होता है। अब इसके आगे थोड़ा देखते हैं क्या लिखा हुआ है। Watershed management implies an effective conservation of soil and water resources for sustainable production with minimum non-profit point resources, pollutant losses. It involves management of land, surface and vegetation so as to conserve the soil and water for immediate and long-term benefits to the farmers, community, society as a whole. Catchment area is the water collecting area, all the areas from which water flows out into a river or water pool. अब देखिए क्या होता है, ये से वाटर शेड यहाँ मैनेजमेंट आ गया। तो वाटर शेड मैनेजमेंट क्या हो गया कि कैसे हम लोग वहाँ पे था वाटर शेड, आपने वो जो देखा डायग्राम था वाटर शेड का, अब उसका मैनेजमेंट हम लोग कैसे ज़्यादा से ज़्यादा उसको स्टोर कर सकें किसान के लिए, या फिर जो आसपास वाइल्ड लाइफ है, जो भी आसपास का इन्वायरमेंट है, उससे ज़्यादा से ज़्यादा कैसे उससे फ़ायदा ले सके और कैसे हम लोग इसको और बचा सके, मैनेजमेंट कर सके, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज हो सके इसका। तो ये हो गया वाटर शेड मैनेजमेंट। अब देखिए वाटर शेड मैनेजमेंट क्यों करते हैं हम लोग, ताकि हम लोग सॉइल को कंजर्व कर सकें, सस्टेनेबल प्रोडक्शन हो सके, वेजिटेटिव वेजिटेशन में ज़्यादा यूज कर सके हम लोग, सॉइल और वाटर सारा कंजर्व कर सके और लॉन्ग टर्म बेनिफिट हो। यहाँ पे देखिए देखिए long term benefit to the farmers, community and society as a whole, मतलब वहाँ फार्मर का भी लॉन्ग टर्म बेनिफिट हो, कम्युनिटी जो वहाँ पे रहता है उसका भी, और सोसाइटी का भी whole as a whole development हो। अब देखिए कैचमेंट एरिया क्या होता है। Catchment area is the water collecting area, all the areas from which water flows out into river और वाटर पूल। तो मान लीजिए सारे एरिया से जो वाटर फ्लो कर रहा है, कहीं ना कहीं आप देखे होंगे कि जाके कहाँ, या तो कॉमन रिवर आसपास रहेगा या पॉन्ड रहेगा, उसमें जाके मर्ज होता है।
अब हम लोग बात करते हैं टाइप ऑफ वाटर सेट। तो वाटर सेट कितने टाइप का होता है? तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ watershed could be classified into a number of groups. The usually accepted five levels of watershed delineation based on geographical area of the watershed are the following. सबसे पहले मैक्रो वाटर सेट है, फिफ्टी थाउजेंड हेक्टेयर से बड़ा ही हो जाएगा। सब वाटर सेट हो गया ten to fifty hectare, ten thousand to fifty thousand hectare. Mini watershed हो जाएगा वन थाउजेंड से टेन थाउजेंड, माइक्रो हो जाएगा हंड्रेड टू थाउजेंड और मिनी वाटर सेट हो जाएगा वन टू हंड्रेड हेक्टेयर का। अब देखिए वाटर सेट जो हम लोग मैनेजमेंट कर रहे हैं, ये वाटर सेट हम लोग समझ गए, वाटर सेट मैनेजमेंट क्या होता है ये भी हम लोगों ने देख लिया। अब ऑब्जेक्टिव क्या है इसका वाटर सेट मैनेजमेंट का, तो हम लोग यहाँ अच्छे से देखते हैं। Production of food fodder fuel, मतलब फूड फॉडर फ्यूल का प्रोडक्शन, पॉल्यूशन कंट्रोल करना, over exploitation of resources should be minimised, मतलब जो रिसोर्सेज का बहुत ज़्यादा हम लोग एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं उसको हम लोग कम कर सके, वाटर स्टोर कर सके। अब सिंपल सा बात है, इसमें वाटर तो स्टोर होना ही है। फ्लड कंट्रोल होगा, checking sedimentation, wildlife preservation, erosion control and prevention of soil, degradation and conservation of soil and water, employment generation through industrial development, dairy fishery production, recharging of ground water. जब आप वाटर स्टोर तो ग्राउंड वाटर रिचार्ज होगा ही। Regular water supply for consumption industry as well as irrigation. अब देखिए वाटर सेट में क्या होगा, जब एक प्लान तरीके से हम लोग कैनाल वगैरह बनाएंगे तो हम लोग वाटर सप्लाई कर सकेंगे अच्छे से, एज यूजुअल हम लोग कर सकते हैं अपने तरीके से। उसके बाद क्या है, रिक्रिएशनल फैसिलिटी, हम लोग फिर से रिक्रिएशनल कर सकते हैं, वहाँ अलग अलग से फिर से प्लांटेशन लगा सकते हैं या वेजिटेशन, वेजिटेशन जो लॉस्ट हो गया था फिर से ला सकते हैं। क्योंकि जब वाटर सेट हम लोग बनाएंगे तो अब मान लीजिए वाटर सेट अलग अलग कैनाल बना रहे हैं हम लोग, वाटर सेट का कॉमन आउटलेट होगा, लेकिन पानी देखिए अलग अलग जगह से हम उसको डायरेक्शन दे सकते हैं, अलग अलग जगह पे पानी को हम लोग स्टोर कर सकते हैं, उससे बहुत सारा फायदा होगा। उसके बाद क्या है, factors affecting watershed management. तो वाटर सेट मैनेजमेंट को इफेक्ट कौन करता है, size and shape of watershed. तो सिंपल सा लॉजिक है, साइज एंड शेप सबसे बड़ा फैक्टर होगा इसमें वाटर सेट मैनेजमेंट में। उसके बाद टोपोग्राफी हो जाएगा, soil and their characteristics, precipitation, land use and vegetative cover. The kind and amount of data necessary for planning watershed improvement, improvement projects will depend in part upon the nature and purpose of the project. अब देखिए वाटर सेट हम लोग अगर बनाने जा रहे हैं तो लैंड क्या है, उसका पर्पस क्या है, ये डिपेंड करता है, क्योंकि अलग-अलग आपका भी आप वाटर सेट डेजर्ट एरिया में भी बना सकते हैं, कोस्टल एरिया साइड भी वाटर सेट आप बना सकते हैं, नॉर्मल लैंड पे भी बना सकते हैं। तो अलग-अलग पर्पस होता है किस लिए हम लोग वाटर सेट बना रहे हैं। उसके बाद है the data necessary for planning, planning can be grouped under the following broad categories. अब मान लिया जाए हम लोग किस लिए बना रहे हैं इसका वाटर सेट, तो उसका पर्पस होगा। तो ब्रॉडली जो ग्रुप है अगर प्लानिंग करेंगे तो तीन टाइप में क्लासीफाई इसको किया गया है। सबसे पहले है hydrological information, soil and land use data and economic and social data. अब हम लोग तीनों को अच्छे से देखते हैं।
हाइड्रो हाइड्रोलॉजिकल इंफॉर्मेशन क्या होता है? It includes data about precipitation, climatological parameters required for determining crop water requirement, stream flow data and data about sediment flow. Second क्या है? Soil and land use data include existing land use information, soil data, topography and geologic maps and type of vegetation. और तीसरा क्या है? Economic and social data needed to work out the cost benefit ratio project. इसमें क्या बोला है देखिए, इसमें हम लोग देखते हैं कि आपका प्रिसिपिटेशन हो गया, क्रॉप वाटर, अगर मान लीजिए अगर कहीं हम लोग बना रहे हैं वाटर सेट तो आसपास जो क्रॉप लगाएंगे उसका वाटर रिक्वायरमेंट कितना है, उस हिसाब से हम लोग डिसाइड करेंगे। लार्ज वाटर सेट बनाएंगे, कितना उसका वाटर फ्लो रहेगा, स्ट्रीम कितना रहेगा, कितना पानी रिक्वायरमेंट है उस एरिया में, ये सब देखेंगे। उसके बाद आपका इन्फॉर्मेशन सॉइल वहाँ का क्या है, सॉइल डाटा देखेंगे, वहाँ टोपोग्राफी क्या है, कहीं स्लोप मान लीजिए स्लोपी लैंड है या कैसा लैंड है, जियोलॉजिकल मैप्स वहाँ का निकालेंगे, आसपास का एरिया देखेंगे, हो गया। तीसरा हम लोग देखेंगे इकोनॉमिक फैक्टर देखेंगे कि बेनिफिट कितना होगा, इसे कितना कॉस्ट लगेगा, ये सब हम लोग देखते हैं। अब उसके बाद है, अगर मान लीजिए एक वाटर शेड मैनेजमेंट हम लोग करते हैं तो इसका स्टेप क्या क्या होगा। तो यहाँ पे क्या है देखिए, watershed management involves determination of alternative land treatment measures for which information about problems of land, soil, water and vegetation in the watershed is essential. In order to have practical solution to above problem, it is necessary to go through four phases for a full scale watershed management. और watershed management को हम लोग अगर प्रोग्राम को देखें तो चार स्टेप में हम लोग इसको देखेंगे। पहला क्या है, रिकॉग्निशन फेज, दूसरा है रिस्टोरेशन फेज, तीसरा है प्रोटेक्शन फेज और चौथा है आपका क्या, इम्प्रूवमेंट फेज। तो अब हम लोग रिकॉग्निशन फेज देखेंगे। तो रिकॉग्निशन फेज में क्या होता है, रिकॉग्निशन ऑफ द प्रॉब्लम। अगर वाटर शेड मैनेजमेंट हम लोग बनाए तो उसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है मैनेजमेंट में वो देखेंगे, एनालिसिस करेंगे प्रॉब्लम का और एक अल्टरनेट सॉल्यूशन उस वक्त हम लोग देखेंगे इसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या होगा अल्टरनेट। नेक्स्ट है रिस्टोरेशन फेज। इसमें क्या होगा, selection of best solution to problem identified. जो हम लोग का एक अल्टरनेट पिछले रिकॉग्निशन फेज में क्या था, एक अल्टरनेट सॉल्यूशन निकाल दिए थे, लेकिन इसमें हम लोग क्या करेंगे कि जो सॉल्यूशन अच्छा बेस्ट सॉल्यूशन होगा, जो प्रॉब्लम हम लोग निकाले हैं रिस्टोरेशन फेज में उसका बेस्ट सॉल्यूशन क्या होगा वो हम लोग देखेंगे। उसके बाद application of the solution to the problem of the land. अब मान लीजिए वहाँ जो मैनेजमेंट हम लोग वाटर शेड बनाए उसमें हम लोग एप्लीकेशन मतलब जो सॉल्यूशन हम लोग देखे हैं बेस्ट सॉल्यूशन उसको अप्लाई करेंगे उस जो लैंड पे जहाँ प्रॉब्लम है। उसके बाद है प्रोटेक्शन फेज। यहाँ क्या है, this phase take care of the general health of the watershed and ensure normal functioning. The protection is against all factors which may cause determine determined in watershed condition. अब देखिए इसमें क्या होगा कि वाटर शेड हम लोग बनाए थे, सबसे पहले हम लोग क्या देखे थे, सबसे पहले हम लोग देखे रिकॉग्निशन फेज, अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ तो उसको आइडेंटिफाई करेंगे, अल्टरनेट सॉल्यूशन निकालेंगे। दूसरा हम लोग रिस्टोरेशन फेज देख लिए, इसमें हम लोग एक परमानेंट सॉल्यूशन और बेस्ट सॉल्यूशन निकाल के देंगे और उसको एप्लीकेशन को अप्लाई करेंगे। तीसरा है प्रोटेक्शन फेज, इसमें हम लोग क्या करेंगे, वाटर शेड का फंक्शनिंग अच्छे से कर रहा है या नहीं ये देखेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे, जनरल हेल्थ हम लोग इसमें देखेंगे। और चौथा है improvement phase. This phase deals with overall improvement in the watershed and all land is covered. Attention is paid to agriculture and forest management and production, forage production and pasture management, socio economic condition to achieve the objective of watershed management. अब देखिए watershed management का हम लोग ऑब्जेक्टिव क्या पढ़ते, सोशियो इकोनॉमिक, वहाँ पे जो कम्युनिटी रह रहा है आपका, उसके बाद फ्लोरा एंड फौना है, सबको डेवलप करना है। तो अब हम लोग तीन फेज तो कर गए पार, अब हम लोग इम्प्रूवमेंट फेज में आएंगे। सब कुछ अब सही चल रहा है, अब इम्प्रूवमेंट फेज में क्या होगा कि हम लोग एग्रीकल्चर पे ध्यान देंगे। मेनली देखा जाए तो अगर, अगर ये सबसे ज़्यादा अगर बेनिफिट करेगा, सेकेंडरी हो जाएगा आपका, इंडस्ट्री वगैरह सारा सेकेंडरी हो जाएगा, प्राइमरी तो हमारा एग्रीकल्चर ही है, एग्रीकल्चर सेक्टर प्राइमरी रहेगा। तो एग्रीकल्चर पे ज़्यादा फोकस दिया गया, सही से वाटर मिल सके हर एरिया को, ये सब देखा जाएगा। आपका क्या बोलते हैं फोरेज का प्रोडक्शन हो, पेस्चर मैनेजमेंट, पेस्चर क्या हो गया, अगर मान लीजिए आप लाइव स्टॉक रखने हैं वो लोग का मैनेजमेंट, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन, सब कुछ इसमें देखा जाएगा। अब देखिए water resources development plan, water resources development plan बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है watershed management में। क्यों होता है आप देखते हैं। Water resources management plays a vital role in sustainable development of watershed, which is possibly only through the implementation of various water harvesting techniques. The efficient way for subsurface water, water storage, soil moisture conservation और ground water recharge technology should be adopted properly under water resources development plan. अब देखिए हम लोग watershed में क्या देखे थे कि पानी आता है, एक कॉमन आउटलेट पे जाता है। तो अगर अब देखिए हम लोग Water Harvesting, वाटर रिसोर्स जैसे मेन तो यहाँ रोल watershed में पानी का। अब हम लोग पानी का कैसे सस्टेनेबल यूज करें, ये बहुत ही मायने रखता है, समझे। कैसे पानी को हम लोग बचाएं, ज़्यादा से ज़्यादा बचाएं, ये हम लोग का मेन फोकस रहना चाहिए sustainable development of watershed का। तो इसका वेरियस मेजर दिया हुआ है जो soil and Water Harvesting के लिए ज़रूरी है, और इससे क्या होगा कि हम लोग वाटर कंजर्व करेंगे और जो हम लोग का watershed जो है वो लंबे समय तक के लिए हम लोग के लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो वेजिटेटिव बैरियर्स है, building of contour bunds along contours for erosion. अब कंटूर क्या होता है, आप देखेंगे स्लोपी लैंड पे ट्रेंच टाइप का वो बना दिया जाता है। इससे क्या होता है कि इरोजन कंट्रोल होता है और स्लोप पे ज़्यादा सॉइल आपका, अ, पानी के साथ जाएगा भी नहीं, इधर उधर बहेगा नहीं, जिसको हम लोग इरोजन बोलते हैं। उसके बाद है furrow ridges and furrow ridge method for cultivation across the slope. अब फर्रो रिज और फर्रो का हम लोग इस्तेमाल करेंगे कल्टीवेशन के लिए स्लोप पे। Irrigation water management through drip and sprinkle method, ये क्या हो गया कि जैसे अगर मान लिया जाए <coughs> सॉरी अगर देखा जाए तो अगर ड्रिप और स्प्रिंकल मेथड, ड्रिप इरिगेशन क्या होता है, मान लीजिए अगर आप कुछ, अ, क्रॉप लगाएं तो उसके नीचे से पाइप, एक मैकेनिकल पाइप आता है, अ, सॉरी वो इंस्ट्रूमेंट मैकेनिकल आता है, पूरा सिस्टम रहता है। तो उसमें क्या होता है, पाइप हम लोग लैंड के नीचे लगाते हैं, जिसलिए अगर मान लीजिए जहाँ क्रॉप लगाया उसका सॉइल के पास ही पानी हम लोग देंगे। ये हो गया ड्रिप इरिगेशन, बहुत ही बेनिफिशियल ये होता है ड्रिप इरिगेशन। उसका 95% आप देखो अगर ड्रिप इरिगेशन का 90 टू 95% इफिशियंसी होता है, मोस्टली यूज किया जाता है।
उसके बाद है स्प्रिंकल मेथड। स्प्रिंकल मेथड क्या होता है, एक नोजल टाइप का लगा रहेगा और एक पाइप पे लगा दिया जाएगा ग्राउंड में और चारों तरफ वो इस नोजल घूमता है और स्प्रिंकल मेथड से पानी जाता है। तो इसमें क्या होता है कि पानी का कम यूज होता है। आप नॉर्मल अगर गांव में देखो तो क्या होता है, फ्लड इरिगेशन वो होता है, उसको हम लोग बोलते हैं फ्लड इरिगेशन। अगर मान लीजिए एक स्लोप लैंड है, उसमें हम लोग ने क्रॉप लगाया है। अब देखिए लैंड है तो क्रॉप हर जगह तो नहीं लगा हुआ है पूरा, लेकिन हम लोग क्या करते हैं फ्लड इरिगेशन देते हैं। उससे क्या होता है कि पानी पूरा लैंड में उतना, अगर मान लीजिए एक हेक्टेयर या एक एकड़ में लगा हुआ है क्रॉप, तो हम लोग पूरा एक हेक्टेयर में पानी दे दिए। तो देखा जाए तो उतना पानी का हम लोग का रिक्वायरमेंट नहीं था, हम लोग को प्लांट उतना रिक्वायरमेंट नहीं था, पर हम लोग फ्लड इरिगेशन करते हैं। इसलिए ये सब जो ड्रिप इरिगेशन है ये सब बहुत ही बेनिफिशियल माना जाता है, क्योंकि प्लांट को जितना रिक्वायर्ड होता है वाटर उतना हम लोग उसको देते हैं। उसके बाद क्या है, planting of horticulture contour species on bunds. तो हॉर्टिकल्चर मान लीजिए हॉर्टिकल्चर में क्या हो गया, अगर फ्लावर्स वगैरह हो गया, ये सब का हम लोग प्लांट कर देंगे, ये सब क्या होगा, सॉइल को पकड़ करके रखेगा, इरोजन नहीं होने देगा। तो ये सब स्पीसीज हम लोग कंटोर पे लगा सकते हैं। और बंड्स पे क्या हो गया, कंटोर बंड्स वही जो ट्रेंच टाइप का हो गया वो सब पे लगा देंगे। उसके बाद क्या है, ये सब देखिए अलग अलग Watershed Management प्रोग्राम जो है हमारे इंडिया में स्टार्ट हुआ था, तो उसके बारे में हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। सबसे पहले drought prone area programme DPAP start कब हुआ था, 1972-71। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, area development programme through restoration of ecological balance and optimum utilization of land, water, livestock and human resources to mitigate the effect of drought. तो देखिए mitigate the effect of drought क्या हो गया कि ड्राउट को सूखापन जो उसको कम से कम मिटाया जा सके। तो इसमें हम लोग का मेनली ऑब्जेक्टिव क्या था, एरिया डेवलपमेंट था। तो देखिए वाटर सेट का भी मैनेजमेंट प्रोग्राम, वाटर सेट में हम लोग क्या करते हैं, अगर कुछ भी वाटर सेट में अगर हम लोग कंजर्व कर रहे हैं, वाटर को यूटिलाइज कर रहे हैं, वहाँ का टोटल सॉइल कंडीशन बढ़ेगा, वहाँ का सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन बढ़ेगा, पेस्चर वगैरह के लिए अच्छे से उसको सब कुछ मिल सकेगा, फार्मर्स को टाइम से वाटर मिल सकेगा, उसका लैंड का न्यूट्रिएंट्स नहीं होगा, तो टोटल सब कुछ लॉस होने से बचाएगा। तो वाटर शेड यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या था ड्राउट प्रोन एरिया प्रोग्राम का, कि एरिया डेवलपमेंट होगा और जो इकोलॉजिकल बैलेंस है उसको हम लोग रिस्टोर करेंगे और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ लैंड करेंगे, water, livestock and human resource, और जितना से जितना हो सके ये सब का इस्तेमाल करेंगे ताकि हम लोग सूखा को कम कर सकें। दूसरा है डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसको हम लोग डीडीपी बोलते हैं शॉर्ट में। ईयर ऑफ स्टार्ट कब हुआ था, 1977 से 78। ऑब्जेक्टिव इसका क्या था, mitigate the effect of drought in the desert area and restore ecological balance. तो इसका जो Watershed Management प्रोग्राम था, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि हम लोग डेजर्ट एरिया में ये प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे और जो है ड्राउट सूखा पड़ जाता है डेजर्ट एरिया में जो जनरली रहता ही है, तो उसको हम लोग फिर से इकोलॉजिकल बैलेंस वहाँ बनाएंगे, रिस्टोर करेंगे। नेक्स्ट है national watershed development programme for rainfed agriculture. Rainfed agriculture जैसा आपको मैंने बताया था इलेवन फिफ्टी एम एम से जो जहाँ वाटर ज़्यादा एम एम होता है बारिश, वहाँ उसको बोलते हैं रेनफेड एग्रीकल्चर। तीन टाइप का आपने बताया था, ड्राई होता है, ड्राई लैंड होता है, उसके बाद रेनफेड होता है। तो इसको देख लेते हैं। ईयर ऑफ स्टार्ट कब था? 1986 से 87। ऑब्जेक्टिव इसका क्या था? To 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 conserve and utilise rain water from both arable and non arable lands on watershed basis, to increase the productivity of crops and to increase the fuel, fodder and fruit resources through appropriate alternate land use system. इसमें आप देखिए जहाँ खेती हो रहा है और जहाँ नहीं हो रहा है, दोनों जगह वाटर तो हर जगह, अगर रेनफॉल होता है वाटर तो हर जगह होगा, तो सारा पानी को वा, एक वाटर सेट में हम लोग क्या होगा कंजर्व करेंगे। और इससे क्या होगा कि हम लोग प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करेंगे, फ्यूल फॉडर सब सारा सब कुछ का जितना ज़्यादा ज़्यादा हो सके हम लोग यूटिलाइज करेंगे वो वाटर का, वाटर सेट के थ्रू, उसके हेल्प से। नेक्स्ट है कंट्रोल ऑफ शिफ्टिंग कल्टीवेशन। तो ईयर ऑफ स्टार्ट कब था? 1986 से 87। ऑब्जेक्टिव इसका क्या था? Restoring ecological balance in hilly areas and improve improving socio economic condition. चौथा है, पांचवा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, world bank assisted I W D P. आपको इस, इस, इसके बारे में बहुत बार सुन सुन चुके होंगे, integrated watershed development project. तो ये स्टार्ट कब हुआ था? 1990 में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? To arrest the problem of environmental degradation and promote sustainable increase in agriculture production and to enhance vegetative technology of soil and water conservation for rain water conservation for increasing crop, forage, fuel, wood and timber yield of the area. तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि जितना भी प्रमोट कर सके हम लोग सस्टेनेबल एग्रीकल्चर को और vegetative technology of soil and water conservation for rain water conservation and for increasing crop. मतलब इसमें हम लोग देखिए जो Water Harvesting हो गया उसके थ्रू हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा यील्ड ले सकें और क्रॉप इन क्रॉप का प्रोडक्शन इंक्रीज कर सके, फ्यूल हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा ले सके, फ्यूल वुड ले सके, टिम्बर टिम्बर लकड़ी होता है अलग अलग यूज के लिए होता है, फॉरेज, ये सब कर सके और रेन वाटर कंजर्वेशन भी हम लोग इसमें कर सकें। अब हम लोग देखते हैं, बात कर लिए हम लोग इसमें रेन वाटर कंजर्वेशन का आ गया, तो हम लोग Water Harvesting के बारे में भी थोड़ा सा शॉर्ट में देख लेते हैं। Water Harvesting के होता क्या है? Water Harvesting is a method for collecting and storing water for future use. मतलब हम लोग पानी का जो है वो हम लोग बचाव करेंगे, जमा करेंगे फ्यूचर यूज के लिए। Generally Water Harvesting is direct rain water collection. जो Water Harvesting होता है जनरली वो कहता है रेन वाटर कलेक्शन होता है। Rain is primary water source while lakes, ground water and rivers are the secondary water source. जो रेन होता है वो प्राइमरी वाटर सोर्स होता है, और जो आपका सेकेंडरी वाटर सोर्स में लेक्स, ग्राउंड वाटर ये सब हो जाएगा। Rain water harvesting is a type of harvest in which the rain water are collected and store for the future instead of allowing them to run off. अब जैसे बारिश हुआ, बारिश हुआ तो जनरली हम लोग क्या करते हैं, बारिश हो रहा है तो हम लोग तो कुछ करेंगे, बारिश हो रहा है पानी बह रहा है बहने दो। लेकिन अगर फार्मर अगर वो जो बारिश हो रहा है, मान लीजिए एक जगह पे स्लोप बनाए, वहाँ पे एक गड्ढा बना दिए, तालाब बना दिए, पानी वहाँ क्या हो जाएगा, जमा हो जाएगा। वही पानी को हम लोग फ्यूचर में एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए यूज कर सकेंगे, इरिगेशन कर सकेंगे, आप उसे गार्डनिंग करो, उसमें पानी दो, लाइव स्टॉक के लिए हो जाएगा। मतलब अगर उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जाए तो आपको ड्रिंकेबल भी हो जाएगा। तो बहुत सारा इसका यूज है।
नेक्स्ट है Water Harvesting for agriculture. तो एग्रीकल्चर में मेनली इसका क्या क्या रोल है वो तो मैंने आपको बता दिया, पर इसमें भी यहाँ थोड़ा देख लेते हैं। Normally water harvesting is practised in arid and semi arid region for agriculture and it is more effective in areas situated near hill side और where cultivation is difficult due to large portion of bare land. The enhance irrigation in arid environments, ridges of soil are constructed to collect and prevent rain water. अब यहाँ पे देखिए रिजेस बना दिया जाता है, उससे क्या होता है, वाटर रिजेस क्या होता है, बड़ा बड़ा रिज बना दिया जाता है जो ऑब्स्टेकल बन जाता है वाटर के लिए, वो उसको पानी को रोक के रखता है। Prevent rain water from running down hills and slopes. अब मान लीजिए हिली एरियाज है, स्लोप है, तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, रिज बना देंगे, उससे क्या होगा, पानी पूरा नीचे नहीं जा पाएगा ना, उसको हम लोग रोक लेंगे। Water can be collected from roofs, dams and ponds can be constructed to hold large quantities of rain water so that at the time of little और no rainfall occurs enough is available to irrigate growing crop. अब हम लोग वाटर कहाँ रूफ पे जमा कर सकते हैं, डैम, पॉन्ड, कहीं भी जमा कर सकते हैं। वाटर आप जमा करने के लिए आप जितना ज़्यादा यूटिलाइज कर सको वाटर का उतना अच्छा रहेगा। Water harvesting enables farmer to store water when it is plentiful and make it available when it scarce. मतलब इस लाइन का मतलब क्या कि वाटर जो हार्वेस्टिंग है फार्मर को इनेबल करता है। फार्मर इससे क्या कर सकता है कि जब बारिश बहुत ज़्यादा हो तो उसको हम लोग स्टोर कर सकते हैं। तो Water Harvesting क्या करता है कि ये फार्मर्स को इनेबल करता है कि जब पानी बहुत ज़्यादा है तो आप इसको स्टोर कर लो, पॉन्ड में स्टोर कर लो या फिर रूफ पे कर लो। रूफ पे आप कुछ वैसा स्टोरेज का आप सिस्टम बना सकते हो जिसमें पानी स्टोर कर सकते हो। और आप इसका यूज कब कर सकते हो, जब पानी का कमी हो तब। Three categories of small scale storage can be distinguish. तीन कैटेगरी है जो small scale storage can be distinguish हो सकता है। सॉइल मॉइस्चर स्टोरेज हो जाएगा, ग्राउंड वाटर स्टोरेज हो जाएगा और सरफेस स्टोरेज हो जाएगा। और Water Harvesting हम लोग टाइप इसका देख लेते हैं। तो in India generally three types of water harvesting techniques are practised as described here. Inter row water harvesting, इसमें क्या होता है, this technique is practised in arid areas where annual rainfall is less than seven fifty M. Arid area मतलब वो सूखा एरिया जहाँ पानी जो है सेवन फिफ्टी एम एम से कम रहता है, होता है, तो वहाँ crops are grown in narrow strip between wide intervals that are ridged as artificial miniature watershed. अब क्या होता है कि पानी जो है, मान लीजिए अगर आप खेत में देखोगे तो प्लेन लैंड है, उसके बाद उस पर थोड़ा सा रिज है, ऊंचा ऊंचा मिट्टी को ऊंचा चढ़ा दिया जाता है। तो इसमें क्या होता है कि जो ऊंचा चढ़ा दिया जाता है उस पर क्रॉप लगाते हैं, नीचे खाली रहता है। तो इसमें क्या होगा, वहाँ से आप देखो इंटर रो हार्वेस्टिंग, वहाँ उस रो में पानी दे सकते हैं। में उसमें क्या होता है, ये इंटर रो सिस्टम होता है, ऑल्सो कॉल्ड रोडेड कैचमेंट इसको बोलते हैं, और ये बेस्ट होता है फ्लैट लैंड के लिए। ट्रायंगुलर क्रॉस सेक्शन बंड्स और leaves are constructed along the main slope of the land. The height of the bunds are range from forty to hundred. जो वो बंड का हाइट होता है, वो जो हम लोग बनाते हैं उसका हाइट कितना होता है, चालीस से सौ सेंटीमीटर, और डिस्टेंस कितना होता है, कितना डिस्टेंस पे बनाता है, दो से दस मीटर पे होता है। अब इसमें क्या होता है, जो रन ऑफ होता है वो उसके नीचे के थ्रू जो सरफेस है उससे होता है, आपका जो बंड स्लोप है उस पर बंड्स पे आपका क्रॉप आप लगा सकते हैं।
अगला है इंटर प्लॉट और माइक्रो प्लॉट Water Harvesting. इसमें क्या होता है, वाटर जो हार्वेस्ट होता है पैसेज या फर्रो में हार्वेस्ट होता है। इसमें जो प्लेन लैंड पे क्रॉप है वो हम लोग लेवल पे लगाते हैं, क्रॉपिंग करते हैं। नेक्स्ट है white Water Harvesting in farm pond and reservoir. इसमें क्या है, farm ponds are small tanks और reservoirs constructed for the purpose of storing water essentially. अब क्या होता है, फार्म में अगर मान लीजिए एक रिजर्वायर या स्मॉल टैंक बना दिया जाता है, मेनली किसके लिए, उसको यूज करने के लिए इरिगेशन पर्पस के लिए, वाटर सप्लाई के लिए, कैटल के लिए, मान लीजिए ड्रिंकेबल पर्पस के लिए, उसको वॉश करने के पर्पस के लिए, फिश प्रोडक्शन के लिए, अलग अलग पर्पस के लिए यूज किया जाता है। जनरली ये थ्री फीट डेप्थ होता है और इसका विथ और लेंथ डिपेंड करता है कितना बड़ा फार्म है उसके हिसाब से, और फार्मर का मेनली किस पर्पस के लिए यूज कर रहा है, वो किस लिए अलग अलग पर्पस होता है बनाने के लिए, ये सब पे डिपेंड करता है। जनरली फार्म पॉन्ड जो होता है चार ग्रुप में इसको दे-, देखा गया है, बताया गया है। डग आउट पॉन्ड होता है, सरफेस पॉन्ड होता है, स्प्रिंग और क्रीक फेड पॉन्ड होता है। अब आप लोग एडवांटेजेस देख लेते हैं। It reduces soil erosion. अब सॉइल इरोजन ये रिड्यूस करता है। अगर आप फ्लड इरिगेशन करते हैं तो उसमें सॉइल इरोजन बहुत बड़ा प्रॉब्लम देखा गया है। तो इसमें क्या होगा, सॉइल रिड्यूस हो जाएगा, इरोजन, इसका सॉइल इरोजन रिड्यूस हो जाएगा। उसके बाद क्या, it is an excellent source of water for landscape irrigation with no chemical and dissolve minerals. अब इसमें सही बात, रेन Water Harvesting एकदम परफेक्ट, परफेक्ट है वो अगर देखा जाए तो इरिगेशन का पर्पज़ के लिए, क्योंकि आपको पता है इंडिया में मानसून और रेनफेड पे बहुत ज़्यादा ही डिपेंडेंस रहते हैं, तो अगर यही पानी को हम यूज करेंगे तो बेस्ट रहता है इरिगेशन पर्पज़ के लिए। उसके बाद it can be use for watering gardens in our homes and crop plants in agriculture field. अब ये जो है वाटरिंग गार्डन कर के लिए हम लोग इसको पानी को यूज कर सकते हैं। अब अगर होम में अगर आप कुछ लोग को देखते हैं छत पे अपने पौधे लगाते हैं या गार्डन है, तो ये सब पर्पज़ के लिए हम लोग वाटर स्टोर कर सकते हैं छत पे। मतलब वाटर स्टोर कर सकते हैं आप, छोटा से छोटा और बड़ा से बड़ा काम किसान कर सकते हैं, छोटा सा घर में भी आप हाउस होल्ड का काम इससे कर सकते हैं। उसके बाद क्या है, Water Harvesting practices are the key for dryland farming in arid and semi arid regions. In our country about 65% area is dryland and rainfed out of 143 million hectare of cultivated land. Furthermore, dry and agriculture contributes about 40 to 45% of national food grain production. अब इसमें क्या बोल रहा है कि देखिए Water Harvesting है ड्राई फार्मिंग में की रोल एक्सेप्ट करता है। जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर में एक, अ, बताया था, हम लोग टाइप्स ऑफ वो फार्मिंग लिए थे, dry farming, dry land farming और रेनफेड फार्मिंग। तो इसमें मैंने बताया था आपको कि इसका क्या यूज़ है वाटर का और ये सब क्या कितना इंपॉर्टेंट मायने रखता है ड्राई लैंड फार्मिंग हमारे इंडिया में। तो उसमें आप एक बार आप जाओ तो डिटेल में आप देख सकते हो, नहीं होगा तो मैं वो वीडियो को, अ, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा जिसमें आप देख सकते हो। तो दोस्तों हमारा ये सब जो आप देखो बेसिकली पर्पस आप वहाँ देख लो, उधर जो हो गया आपका Water Harvesting हो गया, उसके बाद क्या हो गया watershed management. Mainly purpose हम लोग क्या कि सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन हम लोग बढ़ा सके, इरिगेशन फैसिलिटी बढ़ा सके, हम लोग का किसान का स्थिति अच्छा हो सके, हम लोग लैंड को सस्टेनेबल यूज कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम पे यूज कर सके, केमिकल फर्टिलाइज़र का आ, कम से कम यूज हो। ये सब बेसिकली हम लोग का पर्पस ऑब्जेक्टिव यही होता है। और Water Harvesting तो आप देख लो बहुत ही बहुत ही सही चीज़ है अगर देखा जाए तो। इसमें आपको देखो अलग से आपको इंस्टॉलमेंट इरिगेशन के लिए आपको पंप नहीं लगवाना पड़ेगा, सब कुछ नेचुरली हो जाएगा, बस आपको वाटर को हार्वेस्ट करना है। और वाटर सेविंग बहुत ही अच्छा देखा जाए तो नॉर्मली भी अगर वाटर आप यूज़ कर रहे हैं, अगर वाटर सेव कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। तो दोस्तों हमारा ये था आज का लेक्चर जिसमें हम लोग watershed management के ऊपर डिस्कस किए, वाटरशेड क्या होता है, watershed management, type of watershed management और कुछ कुछ प्रोग्राम जो मेन प्रोग्राम देखा जाए तो watershed management इंडिया में स्टार्ट हुआ हुआ है उसके बारे में हम लोग डिस्कस किए, फिर Water Harvesting. तो उम्मीद है आपको ये सब समझ में आ गया होगा। तो आज हम लोग यहीं समाप्त करते हैं, तब तक पढ़ते रहिए, खुश रहिए, जय हिंद।